वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल एक्सपोर्ट इंपोर्ट डॉक्मेंटेशन कस्टम में आप सभी का स्वागत है आज का जो वीडियो का स्रीज है इस स्रीज में आपको मैं बताऊंगा कि किस तरीके से हम इंटरनेशनल ट्रेड में वर्क कर रहे हैं और वर्क करते हैं इनको टम्स का जो मतलब है बेसिकली इनको टम्स के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं इनको टम्स जो है किस तरीके से वर्क करता है इंटरनेशनल विजनस के अंदर और यह कब एस्टेबलिस हुआ किसने इसको बनाया और इनको टम्स जो है responsibility बनती है किसकी क्या liability बनती है वो आपको किस तरीके से पता लगेगा तो बैसिकली इंटरनेशनल बिजनस को जो है बहुत ही सरल तरीके से चलाने के लिए बहुत इंटरनेशनल ट्रेड में इनको टम्स का हम यूज करते हैं अब इनको टम्स किसने बनाया है कब डेवलप हुआ है यह सारी चीजे में इस वीडियो में कवर करने वाला हूं इससे परले मैं यदि बता दू यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो को फर्स्ट टा से आता है और एक चीज में और एड करने वाला हूं इसमें कि मैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट की जो स्रीज है मैंने 19 में 2023 से स्टार्ट किये और कंटीनुशली क्या है मैं यूटूब के अंदर इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड में वीडियो अप्लोड करता हूं यद कि किस तरीके से इंटरनेशनल विज्ञेस में वर्क होता है चाहे बैंकिंग हो चाहे सीपिंग हो चाहे कंपनी हो फर्म हो MNC company हो किस तरीके से हम work करते हैं उस सारी चीज़े में step by step बताने बाला हूं आप मेरे प्रिवेस वीडियो जा के देख सकते हैं आपको यदि वीडियो अच्छी लगती है तो आप तभी मेरे चैनल को सस्क्राइब करें otherwise यदि आपको अच्छी नहीं लगती है तो आप मेरे करें चैनल को सस्क्राइब करें के लिए इंपोर्ट-उस करने के लिए इस वीडियो कर सक्तें गरूप को जो जो आप ज्यूएन कर सक्क्राइब कर सकते हैं जान क凌श भी अप्डेट आता इम उस ग्रूप में क्या है अपडेट करता हूं इस विवारे तो आएय है मैं बिना किसी देपने के मैं आपको बताता हूँ इंको टरंम्स के बारे में इनको है क्या और किस तरीके से आप बिश्वास मानिये करिए कि यह वीडियो देखने केबाद यह सारे चीजिजे एक कवर नहीं होगा कि इसके लिए तिंचार वीडियो म ही पाएंगे कि इनको टम्स में एक्चुल है क्या और किस तरीके से वर करता है तो कि तिन-चार वीडियो बनेगी तिन-चार स्रीज में बनाऊंगा तो वह स्रीज आपको पूरी देखनी है तभी आपका जो है इनको टर्म्स का जो है डावड जो हो किलियर हो जाएगा तो इंपोर्टर एक्सपोर्टर की रिस्पोंसबिलिटी को अडिन्टिफाइ करने के लिए जो है इनको टम्स बनाया गया है इंपोर्टर एक्सपोर्टर की जो क्या रिस्पोंसबिलिटी है क्या लाइबिलिटी है इसी दोनों को अडिन्टिफाइ करने के लिए क्या है इंटर में यानि 1936 में इनको बनाया गया है इसको बना मैं रुप में चाली उप में बनाया गया है ताकि का में बहुत ऑप एक्सपोर्ट के इंडिय को मान दिये यह इन्डोनेसिया इसको मान दिये यह वhesia क्या वर्डवाइड जो है लेटेश इनको टोम्स जो है 2023 चाहरा है को कि का यह मतलब होता है यह लएबिलिटी और स्पॉन्सव्लिटी लएबिलिटी एंड सैसे कॉल इनको टम तर्फ अब इनको टम्स वह कितने परकार के होते हैं तो मैं आपको बताऊं इनको ट्मस जो है कि ग्यारफ परकार के होते हैं कि 11 इनको टम्स हैं जिसको हम इंटरनेशनल बिजनस में या इंटरनेशनल ट्रेड में हम यूज करते हैं आप केटी यह आपको पता लगेगा कि मैदि एक्सपोर्ट कर रहा हूं तो मेरी जो लियाबिलीटिय टू कर रहा हूं यदि मैं export कर रहा हूं यदि मैं import कर रहा हूं तो मेरी जो liability goods को ले करके कहां तक तो मैं आपको बतानेवालाओ इनको टरम्स जो है 11 इनको टर्म्स कौन-कौन से हैं तो मैं इसमें क्या करूँगा 11 में आपकी नाम बता दूँगा उसके बाद एक-एक इनकोर टम्स को अलग-अलग तरीके से आइडेंटिफाई में आपको करके बताऊंगा उस इनकोर टम्स में यदि आप काम करते हैं तो आपकी जो है वो कहां तक होगी एक्स वक्स है दूसरा है FCA तीसरा है CPT चोंथा CIP पांच माहें डी अपी च्छटा है डी पी उसके बाद उसके बाद जो है चार इनको टम्स ऐसे हैं जो तो रेगुलर इंपोर्ट एक्सपोर्ट में यूज होते हैं ज्यादा तर जो इम्पोर्ट एक्सपोर्टर है इसी इंको टॉम्च में यूज करते हैं वो कौन-कौन से हैं यहां पर देखे ऐफ ए-ए-ए-ए-श-F-O-B-C-F-R-C-I-F यह चार इनको होते हैं तो टोटल जो हैं यह 11現在 हैं और सब का या है अख अलग तरीके से इंटरनेश्नल ट्रेड में उस होता है इंटरनेश्नल बुजञ़ में उसके लिए मैं किया अलग से इंटिपाइब करके आपको बताऊंगा कि किसकी क्या जिमेदार ही है किसकी क्या डिस्पोंसरीटी है और कहां तक यूज किया जाता है आशा करता हूं आप लोगों के वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक एंड सस्क्राइब जरूर करें तब तक मैं आपसे विदा लेना चाहता हूं तब त झाल झाल